डियर स्टूडेंट्स, इस पार्ट में हम लोग सीखेंगे कि Tense ki rachna Bihar के लोगों ने की थी कैसे। इस पार्ट में हम लोग सीखेंगे कि Tense के 12 सब काइंड के वर्बों का पैटर्न क्या होता है या Tense के सभी सब काइंड के वर्बों का पैटर्न क्या होता है। आइए हम लोग शुरू करते हैं। हम लोग Tense के 12 सब काइंड लिखने में मात्र 7 तरह के अलग-अलग शब्दों का प्रयोग करते हैं। वह है present, past, future, simple, continuous, perfect tense. यदि हर एक सब काइंड के बाद एक्टिव को भी जोड़ा जाए तो 8 प्रकार के अलग-अलग शब्दों का प्रयोग होता है। क्योंकि जब भी हम Tense पढ़ रहे होते हैं तो आप यह मानकर चलें, आप यह समझें कि हम लोग Tense एक्टिव पढ़ रहे हैं, इसीलिए आप चाहें तो एक्टिव शब्द को भी जोड़ सकते हैं। लेकिन हमारे पूर्वजों ने, हमारे पूर्व के विद्वानों ने कहीं भी Tense के 12 सब काइंड को लिखने में एक्टिव शब्द का प्रयोग नहीं किया है, क्योंकि एक्टिव शब्द के लिए वर्ब के किसी भी रूप का प्रयोग नहीं होता है। यदि हम चाहें तो Tense के 12 सब काइंड का नाम लिखते समय Tense शब्द को भी छोड़ सकते हैं, क्योंकि Tense शब्द के लिए भी वर्ब के किसी भी रूप का प्रयोग नहीं होता है। जब हम लोग Tense के 12 सब काइंड के वर्बों का पैटर्न लिखते हैं तो हम लोग को हमेशा दो नियमों को याद रखना चाहिए। Tense के दो महत्वपूर्ण बातों को याद रखना चाहिए। Tense सीखने में सबसे महत्वपूर्ण बातें मेरी समझ में, Tense का पहला नियम मैंने यहाँ मेरी समझ में इसीलिए लिखा है क्योंकि मैंने इन दो नियमों को किसी भी किताब में नहीं देखा है। Tense का पहला नियम, प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के फर्स्ट या फिफ्थ रूप का प्रयोग किया जाता है। वर्ब के पहले या पांचवें फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। पास्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के दूसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और फ्यूचर शब्द को बताने के लिए शैल या विल का प्रयोग किया जाता है और उसके बाद वर्ब के पहले रूप का प्रयोग किया जाता है। कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है। परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब का कोई रूप नहीं आता है या वर्ब का पहला रूप आता है। Tense का दूसरा नियम, सिंपल शब्द को बताने के लिए यदि वर्ब का पहला रूप आता है तो उससे पहले हमेशा डू का ही फॉर्म आता है, अर्थात डू का ही रूप आता है। कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए यदि वर्ब का चौथा रूप आता है तो उससे पहले हमेशा बी का ही फॉर्म आता है, किसी दूसरे वर्ब का फॉर्म नहीं आता है। परफेक्ट शब्द को बताने के लिए यदि वर्ब का तीसरा रूप आता है तो उससे पहले हमेशा हैव का ही फॉर्म आता है, हैव के अलावा किसी दूसरे वर्ब का फॉर्म नहीं आता है। इस दूसरे नियम को आप हमेशा याद रखें। इसके लिए मैं यहाँ एक चीज बता रहा हूं, सिंपल की शादी डू से होती है, कंटिन्यूअस की शादी बी से होती है, परफेक्ट की शादी हैव से होती है। यहां मैंने तीन युग्म को बनाया, तीन जोड़ों को बनाया, तीन कपल को बनाया, तीन पेयर को बनाया, लेकिन हमारे पूर्व के विद्वानों ने, हमारे पूर्वजों ने, जो Bihar के लोग थे, चार जोड़ों को बनाया, चार युग्म को बनाया, चार पेयर को बनाया। वह इस प्रकार है: काली दुर्गे, राधे श्याम, गौरी शंकर, सीता राम। यह हमारे Bihar का बहुत ही पुराना मंत्र है और इस मंत्र को हमारे पूर्व के विद्वानों ने, हमारे पूर्वजों ने इसी तीन जोड़ा को समझाने के लिए किया था। यहाँ मैंने तीन जोड़ों को बताया है, लेकिन हमारे Bihar के पूर्वजों ने, हमारे Bihar के विद्वानों ने चार जोड़ों को बनाया है, चार युग्मों को बनाया है। हम समझाएंगे कि चौथा जोड़ा, चौथा युग्म क्या है। हम लोग सीखने की कोशिश करें। Tense के पहले नियम का प्रयोग हम लोग Tense के 12 सब काइंड के वर्बों का पैटर्न लिखने में कैसे प्रयोग में लाते हैं, कैसे प्रयोग करते हैं। जब हम लोग प्रेजेंट सिंपल के वर्बों का पैटर्न लिखते हैं तो पहले नियम का प्रयोग करते हैं। प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले या पांचवें रूप का प्रयोग करते हैं और सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब का कोई रूप नहीं लिखते हैं या वर्ब का पहला रूप लिखते हैं। पास्ट सिंपल के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए पास्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के दूसरे रूप को लिखते हैं और सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब का कोई रूप नहीं लिखते हैं या वर्ब का पहला रूप लिखते हैं।
फ्यूचर सिंपल के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए फ्यूचर शब्द को बताने के लिए शैल या विल के बाद वर्ब का पहला रूप लिखते हैं और सिंपल को बताने के लिए वर्ब का कोई रूप नहीं लिखते हैं। फ्यूचर सिंपल के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए एक दूसरा तरीका भी है जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे। प्रेजेंट कंटिन्यूअस के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है और प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले या पांचवें रूप का प्रयोग किया जाता है। पास्ट कंटिन्यूअस के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए पास्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के दूसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है। फ्यूचर कंटिन्यूअस के वर्बों का पैटर्न लिखने में फ्यूचर शब्द को बताने के लिए शैल विल के बाद वर्ब के फर्स्ट रूप का प्रयोग किया जाता है और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है। प्रेजेंट परफेक्ट के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले या पांचवें रूप का प्रयोग किया जाता है और परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है। पास्ट परफेक्ट के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए पास्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के दूसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है। फ्यूचर परफेक्ट के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए फ्यूचर शब्द को बताने के लिए शैल या विल के बाद वर्ब के पहले रूप का प्रयोग किया जाता है और परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले या पांचवें रूप का प्रयोग किया जाता है। परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है। यहाँ यदि हम चाहें तो पहले कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग कर सकते हैं, उसके बाद परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग कर सकते हैं और उसके बाद प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले या पांचवें रूप का प्रयोग कर सकते हैं। मेरे कहने का मतलब यह है कि जब भी हम Tense के 12 सब काइंड के लिए वर्बों का पैटर्न लिखेंगे और पहला नियम का प्रयोग करेंगे तो उसको हम बाईं तरफ से दाईं तरफ भी लिख सकते हैं और दाईं तरफ से बाईं तरफ भी लिख सकते हैं। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए पास्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के दूसरे रूप का प्रयोग करते हैं, परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग करते हैं और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग करते हैं। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए जब हम लोग पहला नियम का प्रयोग करते हैं तो फ्यूचर शब्द को बताने के लिए शैल या विल के बाद वर्ब के पहले रूप का प्रयोग करते हैं, परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग करते हैं और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग करते हैं। हम लोगों ने यहां देखा कि Tense के 12 सबकाइंड को लिखने के लिए Tense के पहले नियम का प्रयोग कैसे करते हैं। अब हम लोग सीखेंगे कि Tense के 12 सबकाइंड को लिखने के लिए Tense के दूसरे नियम का प्रयोग कैसे करेंगे। Tense का दूसरा नियम, यहां मैंने Tense का पहला नियम और Tense का दूसरा नियम लिखा है। इन नियमों को मैंने किसी भी किताब में नहीं पढ़ा है। इन नियमों को मैंने शोध करके अपने अनुभव के आधार पर लिखा है। तो हम लोग Tense के दूसरे नियम को देखें। आप याद रखें कि सिंपल की शादी डू से कर दें, कंटिन्यूअस की शादी बी से कर दें, परफेक्ट की शादी हैव से कर दें। मैंने पहले कई जगह बताया है आपको कि do, be, have helping verb है, प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब है और इसे मैंने लड़की माना है। सिंपल को बताने के लिए, कंटिन्यूअस को बताने के लिए और परफेक्ट को बताने के लिए मेन वर्ब का प्रयोग किया जाता है, इसीलिए इन तीनों को मैंने लड़का माना है। और तीनों लड़कों की शादी हम बारी-बारी से डू से, बी से और हैव से, इन तीनों लड़की से कर देते हैं। आप यह मत सोचिए कि मैंने सिंपल को, कंटिन्यूअस को, परफेक्ट को लड़का माना है और do, be, have को लड़की माना है। इन्हीं बातों को समझाने के लिए हमारे Bihar के विद्वानों ने, हमारे पूर्वजों ने इसको मंत्र के रूप में समझाया था। काली दुर्गे राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम। इस मंत्र को हमारे Bihar के विद्वानों ने कब बनाया था मुझे तो मालूम नहीं है। यदि आपको मालूम है तो अवश्य ही कमेंट करके मुझे बताइएगा। मैंने यहाँ सिर्फ तीन जोड़ों को बताया है, तीन युग्मों को बताया है, लेकिन हमारे Bihar के विद्वानों ने चार जोड़ा बनाया है। पहला जोड़ा काली दुर्गे का बनाया है, दोनों लड़की ही है, इसका मतलब दोनों हेल्पिंग वर्ब का जोड़ा होगा। और दूसरा जोड़ा राधे श्याम का बनाया है, एक लड़की और एक लड़का है, इसका मतलब पहले हेल्पिंग वर्ब आएगा, उसके बाद मेन वर्ब आएगा। तीसरा जोड़ी, तीसरा युग्म गौरी शंकर का है, पहले लड़की है बाद में लड़का है, इसका मतलब पहले हेल्पिंग वर्ब आएगा और उसके बाद मेन वर्ब आएगा। चौथा जोड़ा सीता राम का है, यानी पहले सीता है यानी हेल्पिंग वर्ब है, बाद में राम है, इसका मतलब मेन वर्ब है। आइए हम देखते हैं कि हमारे Bihar के विद्वानों ने इस मंत्र में तुकबंदी कैसे की है। इस बात को हम लोग समझने का प्रयत्न करें। काली दुर्गे राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम। इस मंत्र को हम दूसरे प्रकार से भी दो लाइन में लिख सकते हैं। काली दुर्गे राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम। इस मंत्र में देखिए, श्याम के अंतिम में भी मौ लगा हुआ है और राम के अंतिम में भी मौ लगा हुआ है। इसी को हिंदी में तुकबंदी कहा जाता है। और यह तुकबंदी सिर्फ हिंदी के कविता या हिंदी के गानों या हिंदी के दोहा में नहीं पाया जाता है। आप किसी भी भाषा के कविता में या दोहा में या गाना में ऐसा देख सकते हैं। जो लोग गाना गाते हैं या गाना का प्रैक्टिस करते हैं, या जो छात्र गाना गाते हैं या गाना गाने का प्रैक्टिस करते हैं, उनको तो पहले से ही मालूम होगा कि तुकबंदी क्या है। लेकिन मैं उन छात्रों को भी समझाना चाहता हूं जो गाना से लगाव नहीं रखते हैं या गाना नहीं गाते हैं, तुकबंदी क्या होता है, आइए हम लोग जानते हैं। इन पंक्तियों को देखें, कोई बड़ा आदमी छोटे बच्चों को कैसे चिढ़ाता है और कहता है, श्वेता कुमारी आंख दोनों कारी, गई दुकान पर खाई सुपारी। यहां देखिए री लगा हुआ है लास्ट में और इसमें भी री लगा हुआ है, तो पहला लाइन के अंत में भी री है और दूसरा लाइन के अंत में भी री है। यही तुकबंदी होता है। अब एक दूसरा उदाहरण देखिए, यह एक गाना है और बहुत ही प्रसिद्ध गाना है। मैंने प्यार तुम्ही से किया है, मैंने दिल भी तुम्ही को दिया है, मैंने प्यार तुम्ही से किया है, मैंने दिल भी तुम्ही को दिया है। इस गाना में देखिए, पहला लाइन में या है लगा हुआ है और दूसरे पंक्ति में भी या है लगा हुआ है। यही तुकबंदी होता है। मेरे विचार से जो छात्र गाना नहीं गाते हैं या गाना से लगाव नहीं रखते हैं, उनको समझ में आ गई होगी तुकबंदी क्या होती है। तुकबंदी को समझने के लिए एक तीसरा उदाहरण भी देखें। यह बहुत ही प्रसिद्ध देशभक्ति गीत है।
ऐ मेरे वतन के लोगों, जरा आंखों में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। यहाँ पहली पंक्ति में देखें नी लगा हुआ है और दूसरी पंक्ति में भी अंतिम में नी लगा हुआ है। इसी को तुकबंदी कहा जाता है। ऐसा तुकबंदी आप अंग्रेजी के कविताओं में भी देखेंगे और अंग्रेजी के गानाओं में भी देखेंगे। यही तुकबंदी हमारे Bihar के पूर्वजों ने, हमारे Bihar के विद्वानों ने भी इस मंत्र में किया है, जिस मंत्र को अभी हम लोगों ने देखा है। अभी जो हम लोगों ने मंत्र पढ़ा था, इसको तीन और प्रकार से तुकबंदी किया जा सकता है। काली दुर्गे सीताराम गौरी शंकर राधे श्याम। यदि चार चार शब्दों को एक लाइन में लिखा जाए तो इस तुकबंदी में भी पहला लाइन में राम में मोह है और दूसरा लाइन श्याम में मोह है। इस मंत्र को एक तीसरे प्रकार से भी तुकबंदी किया जा सकता है। गौरी शंकर राधे श्याम काली दुर्गे सीताराम। यदि चार चार शब्दों को एक एक लाइन में लिखा जाए तो पहली पंक्ति में श्याम में मोह है लास्ट में, और दूसरी पंक्ति राम में भी मोह है। इस प्रकार भी इस मंत्र का तुकबंदी किया जा सकता है। और इस मंत्र का एक चौथे प्रकार से भी तुकबंदी किया जा सकता है। गौरी शंकर सीताराम काली दुर्गे राधे श्याम। यदि चार चार शब्दों को एक एक पंक्ति में लिखा जाए तो पहली पंक्ति में राम में मोह है और दूसरी पंक्ति के अंतिम शब्द श्याम में भी मोह है। यानी हम इसी मंत्र को चार प्रकार से तुकबंदी कर सकते हैं। लेकिन हमारे Bihar के पूर्वजों ने, हमारे Bihar के विद्वानों ने इस मंत्र का तुकबंदी मात्र एक तरीका से किया, काली दुर्गे राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम। आइए सिर्फ इसी प्रकार से क्यों किया इसको समझने की कोशिश करते हैं। इसमें देखिए, पहले श्याम आता है यानी सिंपल आता है, उसके बाद शंकर आता है यानी कंटिन्यूअस आता है, और तीसरा राम आता है यानी परफेक्ट आता है। अर्थात पहले सिंपल, उसके बाद कंटिन्यूअस, उसके बाद परफेक्ट आया। यदि हम दूसरे प्रकार से तुकबंदी करते हैं तो पहले परफेक्ट आएगा, उसके बाद कंटिन्यूअस आएगा, उसके बाद सिंपल आएगा, जो कि ऐसा क्रम हम लोग नहीं पढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग सिंपल पढ़ते हैं, उसके बाद कंटिन्यूअस पढ़ते हैं, उसके बाद परफेक्ट पढ़ते हैं। तीसरी तुकबंदी देखिए, जिसको हमारे Bihar के विद्वानों ने नहीं किया। पहले कंटिन्यूअस आता है, उसके बाद सिंपल आता है, उसके बाद परफेक्ट आता है। यह क्रम भी सही नहीं है। चौथा तुकबंदी देखिए, जो किया जा सकता था लेकिन हमारे Bihar के पूर्वजों ने नहीं किया।
पहले कंटिन्यूअस आता है, उसके बाद परफेक्ट आता है, उसके बाद सिंपल आता है। यह भी क्रम सही नहीं है। और देखिए, पहला पहला तुकबंदी जिसको हमारे Bihar के पूर्वजों ने किया, काली दुर्गे राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम, इसमें बिल्कुल ही क्रम सही बैठता है। पहले सिंपल, उसके बाद कंटिन्यूअस, उसके बाद परफेक्ट। यही तो प्रेजेंट या पास्ट या फ्यूचर के चारों सब काइंड का क्रम होता है। और चौथा जो एक जोड़ा बनता है काली दुर्गे, दोनों लड़कियों का जोड़ा है, अर्थात दोनों हेल्पिंग वर्ब का जोड़ा है। इसको भी आगे हम पढ़ने के क्रम में सीखेंगे। यहाँ हम लोग देखें कि फर्स्ट पर्सन में सिंगुलर के लिए एक घर, प्लूरल के लिए दूसरा घर। सेकंड पर्सन के लिए सिंगुलर में एक घर और प्लूरल में एक घर। थर्ड पर्सन में सिंगुलर के लिए पहला घर और प्लूरल के लिए दूसरा घर है। कुल मिलाकर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः घर बनता है। छः में से देखिए पांच जगह केवल डू आया है। पहला घर में भी डू, दूसरा घर में भी डू, तीसरा घर में भी डू, चौथा घर में भी डू और छठा घर में भी डू। केवल पांचवें घर में डज का प्रयोग हुआ है। और हमारे Bihar के विद्वानों ने डू को राधा कहा था। और हम लोग जानते हैं कि हेल्पिंग वर्ब के रूप में डू का सिर्फ तीन रूप प्रयोग में आता है। पहला रूप डू, दूसरा रूप डिड और पांचवा रूप डज होता है। हम लोग यहाँ देखते हैं कि पांच घर में डू का पहला रूप डू और मात्र एक घर में डू का पांचवा रूप डज आया है। यानी डू की बहुत ही अधिक पूछ है और डज की बहुत कम पूछ है। इसी चीज को हमारे Bihar के विद्वानों ने दूसरे ढंग से समझाया कि राधा की बहुत अधिक पूछ थी और मीरा की बहुत कम पूछ थी। और इस बात को कि राधा की बहुत अधिक पूछ थी और मीरा की बहुत कम पूछ थी, एक गाना के द्वारा भी दर्शाया गया है। श्याम तेरी बंसी पुकारे राधा नाम, लोग करे मीरा को यूं ही बदनाम। दर्शकों, मेरा राग बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन जब आप इस गाना का रिकॉर्डिंग सुनेंगे तो आपको यह गाना बहुत ही अच्छा लगेगा। तो मेरे राग पर मत जाइए, क्योंकि मैं कोई गवैया नहीं हूं कि गाना बहुत अच्छा ढंग से गाऊंगा, लेकिन इस गाना को मैंने बहुत सुना है और इस गाना में स्पष्ट दर्शाया गया है कि राधा की बहुत अधिक पूछ थी और मीरा की बहुत कम। इसको देखने से पता चलता है कि राधा की बहुत अधिक पूछ है और मीरा की बहुत कम, क्योंकि सिंपल के साथ पांच घर में डू आया है, यानी राधा आई है, और सिर्फ एक घर में मीरा आई है, अर्थात डज आया है।
मात्र एक घर में सिंपल मीरा के साथ आता है। अब हम लोग बारी बारी से Tense के 12 सबकाइंड के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए Tense के दोनों नियम का प्रयोग कैसे करते हैं सीखने का प्रयास करते हैं। प्रेजेंट सिंपल के वर्बों का पहला पैटर्न, अर्थात प्रेजेंट सिंपल के लिए वर्बों का दो पैटर्न होता है, जिसमें हम लोग अभी पहला पैटर्न सीखते हैं। प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले या पांचवें रूप का प्रयोग किया जाता है और सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब का कोई रूप नहीं आता है। अब चूंकि सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब का कोई रूप नहीं आता है, इसीलिए सिंपल शब्द से पहले डू का रूप यहां नहीं आएगा। प्रेजेंट सिंपल के वर्बों का पहला पैटर्न लिखने के लिए हम लोग यहां देखते हैं कि सिर्फ Tense का पहला नियम का प्रयोग करते हैं। अभी अभी हम लोगों ने प्रेजेंट सिंपल के लिए वर्बों का पहला पैटर्न क्या होता है सीखा। अब इसका प्रयोग हम लोग कहां कहां करते हैं इस बात को सीखें और इस बात को आप 24 घंटा याद रखने की कोशिश करें, नहीं तो आपको आगे चलकर बहुत अधिक दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। प्रेजेंट सिंपल के वर्बों के इस पैटर्न का प्रयोग हम Tense एक्टिव में बेसिक सेंटेंस या एलिमेंट्री सेंटेंस या कर्नल सेंटेंस या अफर्मेटिव असर्टिव सेंटेंस में करते हैं। यदि बेसिक सेंटेंस में सब्जेक्ट के जगह पर कोई क्वेश्चन वर्ड आया हो, जैसे हु या which boy या what boy या हुज सन या how many boys या how tall girl इत्यादि सब्जेक्ट के जगह पर आया हो, तो हम लोग प्रेजेंट सिंपल के वर्बों के इसी पैटर्न का यूज करते हैं, अर्थात प्रेजेंट सिंपल के वर्बों के पहला पैटर्न का यूज करते हैं। प्रेजेंट सिंपल के वर्बों के इस पैटर्न का प्रयोग, अर्थात प्रेजेंट सिंपल के वर्बों के पहला पैटर्न का प्रयोग हम Tense एक्टिव के बाहर हर जगह करेंगे, अर्थात Tense के बाहर हर जगह करेंगे। जैसे पैसिव वॉइस में मॉडल हेल्पिंग वर्ब के बाद, इंपेरेटिव सेंटेंस में लेट से शुरू होने वाले वाक्य में, फ्यूचर सिंपल में भी शैल या विल के बाद, अर्थात फ्यूचर सिंपल में भी शैल या विल के बाद हम प्रेजेंट सिंपल के वर्बों का यह पैटर्न यूज कर सकते हैं। इस बात को हम आगे सीखेंगे।
प्रेजेंट सिंपल के लिए वर्ब का यह पहला पैटर्न बहुत महत्वपूर्ण है, इस कारण आप इसे नहीं भूलें तो बहुत अच्छी बात है। प्रेजेंट सिंपल के वर्बों का दूसरा पैटर्न देखें। प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले या पांचवें रूप का प्रयोग किया जाता है और सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले रूप का प्रयोग किया जाता है। यह Tense का पहला नियम है। अब दूसरे नियम का उपयोग करना सीखें। जब सिंपल को बताने के लिए वर्ब का पहला रूप आता है तो उससे पहले प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए डू का ही पहला या पांचवा रूप आता है। इस नियम को हमेशा हम लोग दाएं से बाएं और लिखते हैं, इस बात का ध्यान रखें। और दूसरे लाइन को ही जब हम लोग समझा कर लिखते हैं तो वह तीसरी पंक्ति बन जाती है, तीसरा लाइन बन जाता है। डू का पहला रूप होता है डू और पांचवा रूप होता है डज, और यहाँ वर्ब का पहला रूप हम लिखेंगे ही। हम लोगों ने यहाँ देखा कि प्रेजेंट सिंपल के लिए वर्बों के दूसरा पैटर्न में Tense के वर्बों के पैटर्न के लिए दोनों नियम का प्रयोग किया जाता है। लेकिन जब प्रेजेंट सिंपल का पहला पैटर्न लिखते हैं तो वहां सिर्फ Tense का पहला नियम का प्रयोग किया जाता है। पास्ट सिंपल के वर्बों का पहला पैटर्न देखें। पास्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के दूसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब का कोई रूप नहीं आता है। यहाँ हम लोगों ने Tense के पहले नियम का प्रयोग किया है। अब चूंकि सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब का कोई रूप नहीं आता है, इसीलिए सिंपल शब्द से पहले डू का रूप यहां नहीं आएगा। पास्ट Tense के वर्बों का पहले पैटर्न का प्रयोग कब करेंगे, इसको जानने के लिए आप लोग प्रेजेंट सिंपल के वर्बों के पहले पैटर्न का प्रयोग हम लोग कहां कहां करते हैं सीख लें। पास्ट सिंपल के वर्बों का दूसरा पैटर्न देखें। सबसे पहले हम पहला नियम का प्रयोग करते हैं। पास्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के दूसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले रूप का प्रयोग किया जाता है। यहां हम लोगों ने पहला पहला नियम का प्रयोग किया। अब हम लोग दूसरे नियम का प्रयोग करें। जब भी सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब का पहला रूप आता है तो उससे पहले पास्ट बताने के लिए हमेशा डू का ही दूसरा रूप आता है, किसी भी दूसरे वर्ब का रूप यहां नहीं आएगा। अब हम लोग दूसरी पंक्ति को ही समझाकर साफ-साफ शब्दों में लिखते हैं। डू का दूसरा रूप होता है डिड और यहां हम वर्ब का पहला रूप लिखते हैं। हम लोगों ने यहां देखा पास्ट Tense के वर्बों का दूसरा पैटर्न लिखने के लिए Tense के लिए वर्बों के पैटर्न का पहला नियम भी यूज करते हैं और दूसरा नियम भी यूज करते हैं। फ्यूचर सिंपल के लिए वर्बों का पैटर्न देखें। फ्यूचर शब्द को बताने के लिए शैल या विल के बाद वर्ब के पहले रूप का प्रयोग किया जाता है और सिंपल शब्द को बताने के लिए वर्ब का कोई रूप नहीं आता है। यहाँ हम लोगों ने देखा केवल Tense के वर्बों के पैटर्न के लिए पहला नियम का प्रयोग किया जाता है। फ्यूचर सिंपल के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए एक दूसरे भी विधि का प्रयोग करते हैं, उस विधि को भी सीखें। फ्यूचर शब्द को बताने के लिए हम लोग हमेशा शैल या will future marker का प्रयोग करते हैं और उसके बाद चूंकि फ्यूचर सिंपल है इसीलिए हम लोग शैल या विल के बाद प्रेजेंट सिंपल के वर्बों का पैटर्न लिखते हैं। प्रेजेंट सिंपल को बताने के लिए हम लोग प्रेजेंट सिंपल के वर्बों का पहला पैटर्न यूज करते हैं और प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए हम लोग वर्ब के पहले रूप का प्रयोग करते हैं। अर्थात फ्यूचर सिंपल के वर्बों का पैटर्न जब हम लिखें तो सबसे पहले आप फ्यूचर के लिए फ्यूचर मार्कर शैल या विल लिख दें और फ्यूचर सिंपल के जगह पर प्रेजेंट सिंपल के वर्बों का पहला पैटर्न लिख दें। इस प्रकार आपको फ्यूचर सिंपल के वर्बों का पैटर्न प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार शैल या विल का प्रयोग करने के बाद प्रेजेंट के लिए वर्ब का पहले फॉर्म का प्रयोग करते हैं तो फ्यूचर सिंपल के लिए हमको वर्बों का पैटर्न प्राप्त हो जाता है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न लिखना सीखें। प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले या पांचवें रूप का प्रयोग करते हैं और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग करते हैं। इसके बाद हम लोग दूसरी पंक्ति में दूसरे नियम का प्रयोग करेंगे और दूसरे नियम का प्रयोग हम लोग हमेशा दाईं से बाईं ओर करते हैं। सबसे पहले कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है और जब कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है तो उससे पहले प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए हमेशा बी के ही पहले या पांचवें रूप का प्रयोग किया जाता है। कोई दूसरा वर्ब बी के जगह पर नहीं आएगा। और दूसरी पंक्ति को ही हम लोग साफ-साफ शब्दों में लिखते हैं। बी का पहला या पांचवा रूप लिखते हैं। बी का पहला रूप हम एम लिखते हैं या आर लिखते हैं और बी का पांचवा रूप इज लिखते हैं। चूंकि बी का पहला रूप बी भी होता है तो बी यहां इसीलिए नहीं लिखते हैं बी का पहला रूप, क्योंकि बी का पहला रूप जब बी आता है तो इसके लिए एक और नियम आप याद रखें कि बी का जब पहला रूप बी आता है तो उससे पहले हमेशा कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब आएगा ही। और इसका एक और अपवाद है कि यदि लेट आता है और उसके बाद बी आता है तो बी का पहला रूप बी ही आता है।
यहां आप एक बात और याद रखें, मैंने बहुत किताबों में पढ़ा है और मैंने बहुत लोगों को लिखते हुए देखा है, सबसे पहले वे इज लिखते हैं, उसके बाद एम और आर लिखते हैं, लेकिन मैंने बी का फर्स्ट पर्सन के साथ आने वाले रूपों को लिखा है। First person singular number I के साथ एम होता है और फर्स्ट पर्सन प्लूरल वी के साथ आर होता है, इसीलिए मैंने पहले एम लिखा उसके बाद आर लिखा और लास्ट में जाके थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ इज आता है। इसीलिए आप जब भी लिखें तो इस क्रम को बनाए रखें, सबसे पहले एम लिखें, उसके बाद आर लिखें, उसके बाद इज लिखें। नंबर और पर्सन के अनुसार भी और सिंगुलर और प्लूरल के अनुसार भी और वर्ब के रूपों के अनुसार भी। पहले वर्ब का पहला रूप लिखते हैं, उसके बाद वर्ब का पांचवा रूप लिखते हैं, यानी दोनों तरीका से आप लिखेंगे तो आप एम, आर और उसके बाद इज लिखें। और कंटिन्यूअस बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न कैसा होता है। पास्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न देखें। सबसे पहले हम लोग पहला नियम का प्रयोग करते हैं। पास्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के दूसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है। अब दूसरी पंक्ति लिखने के लिए हम लोग दूसरे नियम का प्रयोग करते हैं। कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग करते हैं। कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए जब भी वर्ब का चौथा रूप आता है तो उससे पहले पास्ट शब्द को बताने के लिए बी का ही दूसरा रूप आता है और हम लोग दूसरी पंक्ति को ही साफ-साफ शब्दों में लिखते हैं। बी का दूसरा रूप होता है वाज या वर। इस वर को आप वेयर ना पढ़ें और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब का चौथा रूप आता है। इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि पास्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न कैसा होता है। फ्यूचर कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न देखें। सबसे पहले हम लोग पहले नियम का प्रयोग करते हैं। फ्यूचर शब्द को बताने के लिए शैल या विल के बाद वर्ब का पहला रूप आता है और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब का चौथा रूप आता है। अब हम लोग दूसरे नियम का प्रयोग करना सीखें। दूसरे नियम को हम लोग हमेशा दाईं से बाईं ओर लिखते हैं। कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए जब भी वर्ब का चौथा रूप आता है तो उससे पहले हमेशा बी का ही रूप लिखा जाता है, लेकिन यहां बी का पहला रूप लिखेंगे क्योंकि जब भी शैल या विल के बाद बी का रूप आता है तो बी का पहला रूप बी स्वयं आता है, क्योंकि शैल या विल के बाद हमेशा वर्ब का पहला रूप ही आता है।
अब हम लोग दूसरी पंक्ति को ही साफ-साफ समझा कर लिखते हैं, अर्थात शैल या विल के बाद बी का पहला रूप बी स्वयं आता है। हम लोगों ने सीखा कि कभी भी मॉडल हेल्पिंग वर्ब के बाद वर्ब का पहला रूप ही आता है। शैल या विल के बाद भी हमेशा वर्ब का पहला ही रूप आएगा। चूंकि बी का पहला रूप बी स्वयं भी है, इसीलिए शैल या विल के बाद बी खुद ही आएगा और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब का चौथा रूप आएगा। फ्यूचर कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का यही पैटर्न होता है। अब हम लोग फ्यूचर कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए एक दूसरे तरीका को भी सीखें। जब भी हम फ्यूचर कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न लिखते हैं तो सबसे पहले फ्यूचर मार्कर शैल या विल लिखते हैं और फ्यूचर कंटिन्यूअस के जगह पर प्रेजेंट कंटिन्यूअस का वर्बों का पैटर्न लिखते हैं। हम क्या करें, अब शैल या विल के बाद प्रेजेंट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न लिखें। और हम लोग जानते हैं कि प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब का पहला रूप आता है और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब का चौथा रूप आता है। यह तो हो गया पहला नियम। अब दूसरे नियम का प्रयोग करें। जब भी कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब का चौथा रूप आता है तो उससे पहले प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए हमेशा बी का ही पहला रूप आएगा और उससे पहले शैल या will future marker आता है। शैल या will future marker के बाद बी का पहला रूप बी लिखेंगे और उसके बाद कंटिन्यूअस बताने के लिए वर्ब का चौथा रूप लिखेंगे। फ्यूचर कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का यही पैटर्न होता है। प्रेजेंट परफेक्ट के वर्बों का पैटर्न देखें। सबसे पहले हम लोग पहले नियम का प्रयोग करते हैं। प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले या पांचवें रूप का प्रयोग किया जाता है और परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है। अब हम लोग दूसरे नियम का प्रयोग करना सीखें। परफेक्ट शब्द को बताने के लिए जब भी वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है तो उससे पहले प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए हमेशा हैव के ही पहले या पांचवें रूप का प्रयोग किया जाता है। यहाँ किसी दूसरे वर्ब का प्रयोग नहीं किया जा सकता है। अब दूसरी पंक्ति को ही हम लोग साफ-साफ समझा कर लिखते हैं। हैव का पहला रूप हैव होता है और हैव का पांचवा रूप हैज होता है। उसके बाद परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है। प्रेजेंट परफेक्ट के लिए वर्बों का यही पैटर्न होता है। पास्ट परफेक्ट के लिए वर्बों का पैटर्न देखें। सबसे पहले हम पहला नियम का प्रयोग करेंगे। पास्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के दूसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है।
अब हम लोग Tense के लिए वर्बों के पैटर्न का दूसरे नियम का प्रयोग करना सीखें। परफेक्ट शब्द को बताने के लिए जब वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है तो उससे पहले पास्ट बताने के लिए हमेशा हैव का ही दूसरा रूप आता है। हैव के जगह किसी दूसरे वर्ब का रूप नहीं आएगा। अब दूसरी ही पंक्ति को साफ-साफ स्पष्ट करके लिखते हैं। हैव का दूसरा रूप होता है हैड और परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब का तीसरा रूप लिखते हैं। पास्ट परफेक्ट के वर्बों का यही पैटर्न होता है। फ्यूचर परफेक्ट के वर्बों का पैटर्न क्या होता है, इसको हम लोग सीखें। सबसे पहले हम Tense के पहले नियम का प्रयोग करते हैं। फ्यूचर शब्द को बताने के लिए शैल या विल के बाद वर्ब का पहला रूप आता है और परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब का तीसरा रूप आता है। अब हम लोग Tense के दूसरे नियम का प्रयोग करते हैं और इसको हम लोग दूसरी पंक्ति में लिखेंगे और तीसरी पंक्ति में लिखेंगे। और हमेशा याद रखें, Tense के दूसरे नियम का प्रयोग हम दाईं तरफ से बाईं ओर लिखेंगे। परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है और जब परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है तो उससे पहले फ्यूचर बताने के लिए हमेशा हैव के पहले रूप का प्रयोग किया जाता है और हैव के पहले रूप से भी पहले शैल या विल आता है। अब दूसरी पंक्ति को ही, दूसरे लाइन को ही साफ-साफ समझाकर स्पष्ट रूप से तीसरी पंक्ति में लिखते हैं। शैल या विल के बाद हैव का पहला रूप हैव आता है और परफेक्ट बताने के लिए वर्ब का तीसरा रूप आता है। फ्यूचर परफेक्ट के लिए यही वर्बों का पैटर्न होता है। फ्यूचर परफेक्ट के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए एक दूसरे तरीका को भी सीखें। फ्यूचर शब्द को बताने के लिए सबसे पहले शैल या will future marker लिख देते हैं और फ्यूचर परफेक्ट के जगह पर प्रेजेंट परफेक्ट के वर्बों का पैटर्न लिखते हैं। जब हम लोग फ्यूचर शब्द को बताने के लिए फ्यूचर मार्कर शैल या विल लिख देते हैं तो उसके बाद प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले रूप को लिखते हैं और परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप को लिखते हैं। अब दूसरे नियम का प्रयोग करना सीखें। परफेक्ट शब्द को बताने के लिए जब वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है तो उससे पहले हमेशा प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए हैव का ही कोई ना कोई रूप आता है। यहाँ चूंकि हैव के रूप से पहले शैल या विल का प्रयोग हुआ है, इसीलिए हैव का यहाँ पहला रूप आया है।
अब दूसरी पंक्ति को हम लोग साफ-साफ समझा कर लिखते हैं। शैल या विल के बाद प्रेजेंट बताने के लिए हैव का पहला रूप हैव आता है और परफेक्ट बताने के लिए वर्ब का तीसरा रूप आता है। फ्यूचर परफेक्ट को बताने के लिए वर्बों का यही पैटर्न होता है। इस दूसरे तरीका को भी आप खूब अच्छी तरह सीख लें और इसको एक दो बार लिखकर प्रैक्टिस करें, अभ्यास करें। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न देखें। सबसे पहले हम लोग पहले नियम का प्रयोग करते हैं। प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब के पहले या पांचवें रूप का प्रयोग किया जाता है। परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है। आप वर्बों के इन रूप को किधर से भी किधर लिख सकते हैं, इसका कोई नियम नहीं है। लेकिन जब हम लोग अब Tense के दूसरे नियम का प्रयोग करेंगे तो दूसरे नियम को हमेशा हम लोग दाईं तरफ से बाईं ओर लिखेंगे। अब देखिए दाईं ओर से बाईं ओर कैसे लिखते हैं। जब भी कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है तो उससे पहले परफेक्ट शब्द को बताने के लिए बी का ही तीसरा रूप आता है, और जब परफेक्ट शब्द को बताने के लिए बी का तीसरा रूप आता है तो उससे पहले प्रेजेंट बताने के लिए हैव का ही पहला या पांचवा रूप आता है। हम लोगों ने यहाँ दूसरे नियम को देखा, कंटिन्यूअस शब्द बताने के लिए वर्ब का चौथा रूप आता है और उससे पहले हमेशा बी का ही रूप आता है, लेकिन परफेक्ट बताने के लिए बी का रूप आ रहा है, इसीलिए यहाँ हम बी का तीसरा रूप लिखेंगे। और जब भी परफेक्ट बताने के लिए बी का तीसरा रूप आता है तो परफेक्ट से पहले हमेशा हैव का ही रूप आता है, इसीलिए प्रेजेंट बताने के लिए हैव का पहला या पांचवा रूप आया है। अब हम लोग दूसरी पंक्ति को बिल्कुल ही समझा कर लिखते हैं। हैव का पहला रूप हैव होता है और पांचवा रूप हैज होता है, बी का तीसरा रूप बीन होता है और यहाँ वर्ब का चौथा रूप लिखते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का यही पैटर्न होता है। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न देखें। पास्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के दूसरे रूप का प्रयोग किया जाता है, परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग किया जाता है। यह Tense का पहला नियम है। अब Tense के दूसरे नियम का प्रयोग करना सीखते हैं। जब भी कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब का चौथा रूप आता है तो उससे पहले हमेशा बी का ही रूप आता है।
इसीलिए परफेक्ट शब्द को बताने के लिए बी का ही तीसरा रूप आता है, क्योंकि परफेक्ट बताने के लिए हमेशा वर्ब का तीसरा रूप ही आता है। और जब भी परफेक्ट शब्द को बताने के लिए बी का तीसरा रूप आएगा तो उससे पहले हमेशा हैव का ही कोई रूप आएगा, और पास्ट बताने के लिए हमेशा हैव का दूसरा रूप लिखते हैं। अब दूसरी पंक्ति को साफ-साफ शब्दों में समझाकर तीसरी पंक्ति के रूप में लिखते हैं। हैव का दूसरा रूप हैड होता है, बी का तीसरा रूप बीन होता है और वर्ब का चौथा रूप यहाँ वर्ब के चौथे रूप में ही लिखते हैं। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का यही पैटर्न होता है। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न देखें। सबसे पहले हम लोग पहले नियम का प्रयोग करते हैं। फ्यूचर शब्द को बताने के लिए शैल या विल के बाद वर्ब के पहले रूप का प्रयोग करते हैं। परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग करते हैं और कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग करते हैं। अब हम लोग दूसरी पंक्ति में Tense के दूसरे नियम का प्रयोग करते हैं, जिसको हम लोग हमेशा दाईं से बाईं ओर लिखते हैं। कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए जब भी वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग होता है तो उससे पहले हमेशा बी का ही कोई ना कोई रूप आता है, इसीलिए परफेक्ट शब्द को बताने के लिए बी के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है। और जब परफेक्ट शब्द को बताने के लिए बी के तीसरे रूप का प्रयोग किया जाता है तो उससे पहले हमेशा हैव का ही रूप आता है, क्योंकि परफेक्ट शब्द से पहले हैव का ही रूप आता है। चूंकि हैव से पहले शैल या विल आया है, इसीलिए हैव का पहला रूप यहां आया है। अब जब हम तीसरी पंक्ति लिखेंगे तो दूसरी पंक्ति को ही साफ-साफ समझा कर लिखेंगे। शैल या विल के बाद हैव का पहला रूप हैव आता है और बी का तीसरा रूप बीन आता है और यहाँ वर्ब का चौथा रूप आता है। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का यही पैटर्न होता है। अब हम लोग फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न देखें। इसके लिए हम लोग सबसे पहले फ्यूचर मार्कर शैल या विल लिखते हैं और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस के जगह पर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस लिख देते हैं। अर्थात फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस के वर्बों का पैटर्न लिखने के लिए शैल या will future marker लिखने के बाद प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का पैटर्न लिखते हैं। तो अब देखिए हम लोग पहले नियम का प्रयोग करेंगे। सबसे पहले हम लोग फ्यूचर मार्कर शैल या विल लिखेंगे, उसके बाद प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए वर्ब का पहला रूप लिखेंगे, उसके बाद परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब का तीसरा रूप लिखेंगे, फिर उसके बाद कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब का चौथा रूप लिखेंगे। अब हम लोग Tense के दूसरे नियम का प्रयोग करते हैं, जिसको हमेशा हम लोग दाएं ओर से बाएं ओर लिखते हैं।
जब भी कंटिन्यूअस शब्द को बताने के लिए वर्ब के चौथे रूप का प्रयोग करते हैं तो उससे पहले हमेशा हम लोग परफेक्ट को बताने के लिए बी का ही तीसरा रूप यूज करते हैं। इस जगह पर हम बी के अलावा किसी दूसरे वर्ब का प्रयोग नहीं करेंगे, क्योंकि कंटिन्यूअस शब्द से पहले हमेशा बी का ही रूप आता है। और जब भी परफेक्ट शब्द को बताने के लिए वर्ब का तीसरा रूप हम प्रयोग करते हैं तो उससे पहले प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए हैव का ही पहला रूप प्रयोग में लाते हैं, क्योंकि परफेक्ट से पहले हमेशा हैव शब्द का ही प्रयोग किया जाता है, किसी दूसरे वर्ब का प्रयोग नहीं किया जाता है। और यहाँ हैव का पहला रूप आया है, उससे पहले फ्यूचर मार्कर शैल या विल आया है, इसीलिए यहाँ प्रेजेंट शब्द को बताने के लिए हम हैव के पांचवें रूप का प्रयोग नहीं करते हैं, क्योंकि उससे पहले फ्यूचर मार्कर शैल या विल आया है। और हम लोग जानते हैं कि किसी भी मॉडल हेल्पिंग वर्ब के बाद हमेशा वर्ब का पहला रूप आता है, इसीलिए शैल या विल के बाद प्रेजेंट बताने के लिए वर्ब का पांचवा रूप नहीं आता है, केवल हैव का पहला रूप आता है। अब दूसरी पंक्ति को साफ-साफ समझाकर हम लोग तीसरी पंक्ति के रूप में लिखते हैं। सबसे पहले फ्यूचर मार्कर शैल या विल लिखते हैं, उसके बाद हैव का पहला रूप हैव लिखते हैं, उसके बाद बी का तीसरा रूप बीन लिखते हैं, उसके बाद वर्ब का चौथा रूप लिखते हैं। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए वर्बों का यही पैटर्न होता है। हम लोगों ने सीखा कि फ्यूचर के चारों सब काइंड को लिखने के लिए हम लोग दो-दो तरीका से वर्बों का पैटर्न लिखते हैं। आप दोनों तरीका सीख लें। डियर स्टूडेंट्स, हम लोगों ने यहाँ Tense के 12 सब काइंड के लिए वर्बों का पैटर्न देखा और हम लोगों ने यहाँ Tense के दो नियमों का प्रयोग करना सीखा। दोनों नियम आप किसी भी किताब में नहीं देखेंगे। यह मैंने अपने अनुभव के आधार पर, अपने ज्ञान के आधार पर शोध करके लिखा है और मुझे लगता है Tense के पहले नियम और Tense के दूसरे नियम का कहीं भी आपको कोई भी अपवाद नहीं मिलेगा, इसलिए यह नियम बिल्कुल सही है, बिल्कुल सटीक है। आप इस नियम को याद कर लें। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप इन Tense के दो नियमों का प्रयोग करके Tense के 12 सब काइंड के लिए, Tense के 12 सब काइंड के लिए वर्बों का पैटर्न लिखना सीख चुके हैं। यह मंत्र जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, काली दुर्गे राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम, इसके बारे में हम लोग कुछ सीख चुके हैं कि इसका प्रयोग Tense के दूसरे नियम को बताने के लिए हमारे पूर्वजों ने किया, Bihar के विद्वानों ने किया। अब इसके बारे में थोड़ी और अधिक बातों को हम लोग जानते हैं कि यह मंत्र हमें क्या-क्या बताता है। जब भी मैं इस मंत्र का उपयोग करूं, जब भी मैं काली कहूं, तो आप समझ जाइए कि मैं हैव के बारे में बात कर रहा हूं। जब भी मैं दुर्गे कहूं तो आप समझ जाइए कि मैं बी के रूप बीन का चर्चा कर रहा हूं या बी के रूपों की चर्चा कर रहा हूं।
जब भी मैं राधे या राधा के बारे में बात करूं तो आप समझ जाएं कि मैं डू के बारे में बात कर रहा हूं। जब भी मैं श्याम का नाम लूं या कृष्ण भगवान का नाम लूं तो आप समझ जाइए मैं सिंपल की बात कर रहा हूं या वर्ब के फर्स्ट रूप का बात कर रहा हूं। जब भी मैं गौरी का नाम लूं या गौरी के बारे में बात करूं तो आप समझ जाइए कि मैं बी के बारे में बात कर रहा हूं। और जब भी मैं शंकर के बारे में बात करूं तो आप समझ जाइए कि मैं कंटिन्यूअस के बारे में बात कर रहा हूं या वर्ब के चौथे रूप के बारे में बात कर रहा हूं। जब भी मैं सीता का नाम लूं या सीता के बारे में बात करूं तो आप समझ जाएं कि मैं हैव के बारे में बात कर रहा हूं। और जब भी मैं राम का नाम लूं या राम के बारे में बात करूं तो आप यह समझें कि मैं परफेक्ट के बारे में बात कर रहा हूं या वर्ब के तीसरे रूप के बारे में बात कर रहा हूं। और जब भी मैं काली, राधे, गौरी, सीता का नाम लूं तो आप समझ जाइए कि मैं हेल्पिंग वर्ब की बात कर रहा हूं। और कभी भी मैं किसी भी स्त्री जाति के बारे में बात करूं या नौकर चाकर बॉडीगार्ड के बारे में बात करूं तो आप समझ जाइए कि मैं हेल्पिंग वर्ब की बात कर रहा हूं। इस बात का आप हमेशा ध्यान रखें। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग हम लोग देखते हैं कि इस मंत्र से हमें कितनी बातें मालूम होती हैं। काली दुर्गे राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम मंत्र से हम लोग कितनी बातों को सीखते हैं या इस मंत्र से हमें कितनी बातें मालूम होती हैं, आइए एक एक कर सीखें। पहली बात, इस मंत्र की रचना Tense के दूसरे नियम को समझाने के लिए किया गया है। दूसरी बात, इस मंत्र में बी को मां दुर्गा या गौरी कहा गया है और हम जानते हैं कि मां दुर्गा गर्भ जोन में नौ रूपों में रहकर, यहाँ गर्भ जोन का मतलब होता है पैसिव वॉइस, गर्भ जोन में नौ रूपों में रहकर भैरव को जान से मार देती है। इस कहानी में भी मां दुर्गा के नौ रूपों की चर्चा हुई है। अंग्रेजों को भौ का उच्चारण करने नहीं आता है, इसी कारण अंग्रेजों ने भैरव को वर्ब कहा। हमारे Bihar में अभी भी लोग वर्ब को भर्ब कहते हैं। मेरे कहने का मतलब यहाँ यह है कि वर्ब शब्द की उत्पत्ति भैरव शब्द से हुई है, अर्थात अंग्रेजों का वर्ब हमारे भारत के भैरव शब्द से हुई है। इस बात का आप हमेशा ध्यान रखें और आपको गर्व होना चाहिए कि अंग्रेजों के ग्रामर का वर्ब शब्द हमारे Bihar के और भारत के भैरव शब्द से उत्पन्न हुआ है। तीसरी बात, इस मंत्र में बी को मां दुर्गा या गौरी कहा गया है और हम जानते हैं कि मां दुर्गा गर्भ जोन में नौ रूपों में रहकर भैरव को जान से मार देती है, अर्थात बी नौ रूपों में पैसिव वॉइस में आती है और मेन वर्ब को जान से मारकर तीसरे रूप में बदल देती है। पैसिव वॉइस में बी के नौ रूपों का आना यह बतलाती है कि Tense के बारह सब काइंड का पैसिव वॉइस होता है। यदि हम ऐसा नहीं करेंगे तो फिर बी के नौ रूपों का हेल्पिंग वर्ब के अर्थ में प्रयोग कहाँ करेंगे। मेरे कहने का मतलब यहाँ यह है कि इस मंत्र से यह साबित होता है कि बी का नौ रूप होता है और नौ रूप बी का पैसिव वॉइस में प्रयोग में लाया जाता है। लेकिन आज के विद्वान कहते हैं Tense के बारह सब काइंड का प्रयोग हम पैसिव वॉइस में नहीं यूज करते हैं, यानी Tense के बारह सब काइंड का पैसिव वॉइस नहीं बनाया जा सकता है। इस बात से स्पष्ट है कि ये नए विद्वान हमारे पूर्वजों, हमारे बहुत बहुत बड़े विद्वान जो पूर्वज थे, उनको ये लोग मूर्ख समझते हैं। चौथी बात, इस मंत्र में हेल्पिंग वर्ब को देवी कहा गया है और एक जोड़ी काली दुर्गे का है, अर्थात एक जोड़ा have been का है जो तीनों Tense के परफेक्ट कंटिन्यूअस में आता है। स्पष्ट है कि हैव और बीन दोनों हेल्पिंग वर्ब्स हैं। मेरे कहने का अर्थ यहाँ यह है कि बी का रूप बीन भी हेल्पिंग वर्ब है, लेकिन आज के विद्वान बीन को हेल्पिंग वर्ब नहीं मानते हैं, अर्थात वे हमारे और अपने पूर्वजों को मूर्ख समझते हैं। पांचवी बात, इस मंत्र से यह भी साबित होता है कि राधा के बाद श्याम आता है, अर्थात प्रेजेंट या पास्ट बताने के लिए हेल्पिंग वर्ब do के रूप के बाद सिंपल बताने के लिए वर्ब का पहला रूप आता है। अर्थात यह मंत्र हमें बतलाता है कि हमें प्रेजेंट सिंपल और पास्ट सिंपल पढ़ना चाहिए, न कि सिंपल प्रेजेंट और सिंपल पास्ट पढ़ना चाहिए। यदि इस मंत्र में श्याम राधे लिखा होता तो हम लोग अवश्य ही सिंपल प्रेजेंट लिखते। इस मंत्र में भी बताया गया है कि हमको प्रेजेंट सिंपल पढ़ना चाहिए, हमको पास्ट सिंपल पढ़ना चाहिए, हमको सिंपल प्रेजेंट नहीं पढ़ना चाहिए, हमको सिंपल पास्ट नहीं पढ़ना चाहिए। यदि हमको सिंपल प्रेजेंट पढ़ना होता, यदि हमको सिंपल पास्ट पढ़ना होता तो इस मंत्र में श्याम राधे लिखा होता, राधे श्याम लिखा हुआ नहीं होता। इस मंत्र से हमें छठी बात क्या मालूम होती है उसको देखें।
इस मंत्र में श्याम के साथ राधा का नाम जुड़ा हुआ है और राधा के साथ साथ श्याम का नाम मीरा और रुक्मिणी के साथ भी जुड़ा हुआ है। अतः हेल्पिंग वर्ब के अर्थ में डू के भी तीन रूप क्रमशः do, does और डिड हैं। इस मंत्र से हमें सातवीं बात मालूम होती है। इस मंत्र में बी को माँ दुर्गा या गौरी कहा गया है और हम जानते हैं कि दशहरा में देवी दुर्गा के नौ रूपों की पूजा होती है। इसी कारण बी के हेल्पिंग वर्ब के अर्थ में नौ रूप हैं, जिसमें से एक रूप आठ का प्रयोग अब नहीं किया जाता है। अर्थात बी के आठ रूप हैं जो हेल्पिंग वर्ब के रूप में हैं। हम लोग स्पष्ट रूप से जानते हैं कि बी का एक रूप आठ हुआ करता था जो दाव के साथ प्रयोग किया जाता था। अब आठ का प्रयोग नहीं होता है, इसीलिए हम बी के आठ रूप को ही लेकर चलते हैं। आठवीं बात, इस मंत्र में सीता का नाम राम के साथ जुड़ा हुआ है और हम जानते हैं कि सीता की अग्नि परीक्षा दो बार हुई थी, अर्थात हैव की अग्नि परीक्षा भी दो बार हुई। जब हैव की अग्नि परीक्षा पहली बार हुई तो हैव से हैज बन गई और जब हैज की अग्नि परीक्षा दूसरी बार हुई तो हैज से हैड बन गई। नौवीं बात, इस मंत्र से यह भी साबित होता है यदि धर्मशास्त्र के किताबों में श्याम का नाम राधा, मीरा और रुक्मिणी के अलावा और किसी अन्य देवी के साथ जुड़ा हुआ है तो निश्चित रूप से प्राचीन काल में डू के और भी रूप रहे होंगे जो अब प्रचलित नहीं हैं। ठीक यही बात बी और हैव के साथ भी हो सकता है। इस मंत्र से हमें दसवीं बात मालूम होती है। इस मंत्र से यह भी साबित होता है यदि तीनों देवियों के बाद श्याम, शंकर और राम आते हैं तो ये तीनों रानी के रूप में रहती हैं। यदि इनके बाद राजा नहीं आते हैं तो ये तीनों रानियां स्वयं राजा बनकर अर्थात मर्द बनकर राज्य कार्य को संभालती हैं। ठीक इसी मंत्र की तरह यदि do, be और हैव के बाद कोई फाइनाइट मेन वर्ब आता है तो ये तीनों हेल्पिंग वर्ब का काम करती हैं। यदि do, be और हैव के बाद कोई फाइनाइट मेन वर्ब नहीं आता है तो यह स्वयं फाइनाइट मेन वर्ब बन जाती हैं। ग्यारहवीं बात, इस मंत्र से यह भी साबित होता है यदि तीनों देवियों के बाद श्याम, शंकर और राम आते हैं तो ये तीनों रानी के रूप में रहती हैं और ये तीनों रानियां अपना आदेश नहीं चलाकर केवल अपने राजा का आज्ञा मानकर उनके हाँ में हाँ मिलाती रहती हैं। ठीक इस मंत्र की तरह Do, बी और हैव के बाद यदि फाइनाइट मेन वर्ब आते हैं तो do, बी और हैव का अपना कोई अर्थ नहीं होता है, बल्कि do, बी और हैव अपने बाद आने वाले फाइनाइट मेन वर्ब के अर्थ को स्वरूप प्रदान करती है, के अर्थ को स्पष्टता प्रदान करती है, फाइनाइट मेन वर्ब के अर्थ को विविधता प्रदान करती है। बारहवीं बात, इस मंत्र से यह भी साबित होता है यदि तीनों देवियों के बाद श्याम, शंकर और राम नहीं आते हैं तो ये तीनों रानियां स्वयं राजा बनकर अर्थात मर्द बनकर राज्य कार्य को संभालती हैं। ठीक इसी मंत्र की तरह यदि do, बी और हैव के बाद कोई फाइनाइट मेन वर्ब नहीं आता है तो ये तीनों फाइनाइट मेन वर्ब का काम करती हैं और do, बी और हैव का अपना अर्थ होता है। तेरहवीं बात, इस मंत्र से यह भी साबित होता है कि Tense ki rachna Bihar के विद्वानों ने की थी। जिस तरह बौद्ध धर्म और जैन धर्म का विकास Bihar में हुआ था, लेकिन आज Bihar में इन धर्मों का कहीं अता पता नहीं है। ठीक उसी तरह Tense और पैसिव वॉइस की रचना Bihar में हुई थी, लेकिन आज Bihar के लोग ही इनको नहीं जानते हैं। डियर स्टूडेंट्स, मेरा यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में आप ज़रूर बताएं। और काली दुर्गे राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम मंत्र का कितना महत्व है यह मैंने आपको बताया है। मेरी ये बातें आपको कैसी लगी जरूर आप कमेंट में मुझे बताएं। अब मैं आपसे विदा लेता हूं। अब मेरी भेंट आपसे अगले वीडियो में होगी। तब तक के लिए बाय बाय।